Good morning student. Today we will start our GK class. आज मैं तुम लोग को chapter ten language and literature के Good Manners पढ़ाऊंगी। Good Manners क्या है बच्चों, तुम लोग जानते हो कि sorry, thank you, excuse me, good night, please, you are welcome, ये जो गोल्डन वर्ड्स है यही हम लोग Good Manners में शो करते हैं। कोई हमसे अगर हेल्प ले या हम लोग को हेल्प करे तो उसके रिएक्ट में हम लोग कुछ ना कुछ उनको बोलते हैं, कुछ रिस्पॉन्स हम लोग करते हैं। तो कब, कहाँ और क्या रिस्पॉन्स हम करेंगे इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Good manners helps us to be good citizen. हम लोग को गुड सिटीजन, अच्छा नागरिक बनने के लिए Good Manners हेल्प करते हैं। When someone gives you a gift on your birthday, you should say, जब कोई तुम्हें बर्थडे में कुछ गिफ्ट दे तब तुम क्या कहोगे? Thank you. When you ask someone for something, you should say excuse me. जब कुछ बात करोगे, कुछ बोलना चाहते हो किसी को, तो कैसे बुलाओगे? एक्सक्यूज मी बोल के। If you have made a mistake और have hurt someone, you should say sorry. कभी कुछ मिस्टेक हो जाए या किसी को तुम हर्ट करो, दुख पहुंचाओ, तो तुम ज़रूर उसको सॉरी बोलना। When you ask someone to give you way, you should say polite, you should politely say please. जब किसी से कुछ मांगना है, कुछ, हम्म, मतलब कुछ रिक्वेस्ट करना है, तो क्या बोलोगे? Please. Before going to bed at night, you should say to your elders good night. जब गुड नाइट में तुम लोग सोने जाओगे तब क्या करोगे, क्या कहोगे? Good night. When somebody thanks you, you should say you are welcome. जब कोई तुमको thanks दे तब तुम लोग क्या बोलोगे? Welcome. तो बच्चों, कैसे हम लोग Good Manners यूज़ करते हैं और कहाँ पे क्या, हम्म, बोलते हैं, ये हम लोग अभी जान चुके हैं। ये सब गोल्डन वर्ड्स है जो हम लोग सही जगह में सही हिसाब से प्रयोग करते हैं। और गुड सिटीज़न बनने के लिए हमें Good Manners होना अवश्य ज़रूरी है, क्योंकि Good Manners ही ऐसा है जो हम लोग को अच्छा नागरिक बनने के लिए हेल्प करते हैं, अच्छा आदमी बनने के लिए हम लोग को हेल्प करते हैं। तो आज चैप्टर टेन पढ़ाएं और, और एक चैप्टर भी हम पढ़ाएंगे, वो है चैप्टर ट्वेल्व। तो ये जो है जीके का, ये सब तुम लोग अपना बुक में कंप्लीट करके रखोगे और जीके का कॉपी है, कॉपी में भी लिख लोगे।
लैंग्वेज एंड लिटरेचर के action words. Action words means doing words, मतलब कुछ काम करना। The words which are used to show actions are called action words, मतलब कुछ काम करना जिन वर्ड्स से हम लोग देखते हैं या जिन जो सब वर्ड्स जो वर्ड्स शो करता है कि कुछ काम हो रहा है उसे बोलते हैं एक्शन वर्ड। जैसे playing, dancing, sleeping, studying, practising, teaching, drinking, eating, brushing, combing, waiting, watching, cycling, racing, ये सब है एक्शन वर्ड। मतलब इसके इस ये सब जो है कुछ ना कुछ काम करना समझा रहे हैं। यहाँ पे देखो नंबर वन में पिक्चर में क्या है, दो बच्चा खेल रहा है। तो यहाँ पे क्या है, Ram is dash with his brother, तो यहाँ पे होगा Ram is playing with his brother. Next है नंबर टू में देखो, नंबर टू में एक बच्चा सो रही है। तो यहाँ पे क्या है, Shobha is dash in her room. Shobha क्या कर रही है, सो रही है, यानी कि sleeping. Shobha sleep is sleeping in her room. Radha is dash dance. Radha क्या कर रही है, राधा प्रैक्टिस कर रही है। देखो प्रैक्टिसिंग, तो Radha is practising dance. Number four, the baby is dash milk. देखो बेबी क्या कर रहा है यहाँ पे, बेबी ड्रिंक कर रहा है मिल्क। तो यहाँ पे क्या बोलेंगे, the baby is drinking milk. Drinking में हम टिक लगाएं। Shweta is dash her teeth. Shweta क्या कर रही है, श्वेता ब्रशिंग कर रही है। तो Shweta is brushing her teeth. Number six, Manu is dash television. Man Manu क्या कर रहे हैं, Manu is watching, Manu TV देख रहा है, तो Manu is watching the television. Number seven, Sanu is dash. Sanu क्या कर रहा है, साइकिलिंग कर रहा है, तो सानू इज साइकिलिंग. तो यहाँ पे जो जो एक्शन वर्ड ये पिक्चर के संग सुइटेबल है, मैच कर रहा है, हम सिर्फ उसी को यहाँ पे टिक लगाए हैं। तो चिल्ड्रन तुम लोग यहाँ पे ये लिख लेना, ये भर लेना और ये बुक भी तुम लोग कंप्लीट कर लेना। सामने हम लोग का एग्ज़ाम है, सब तुम लोग बुक कंप्लीट कर लेना इसमें और कॉपी में भी लिखना ज़रूर। तो और इसको लर्न भी करना है क्योंकि एग्ज़ाम सामने है और अच्छा से लर्न भी तुम लोग को करना है। Thank you.